Ram Ram, जय हिंद, स्वागत है एक बार फिर से आपका Hind Fitness Academy पे। तो <clears throat> आज स्पीड रनिंग के ऊपर बात करेंगे, आपको सारी चीज़ें बताएंगे और जितने भी हम यहाँ पे वर्कआउट अगर बताएंगे तो सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, क्योंकि हमने ऑलरेडी पहले बताए हुए हैं, ठीक है। अब वीडियो शुरू करने से पहले तीन चीज़ें हैं कि पहली चीज़ तो ये है कि बहुत ज़्यादा यूट्यूब देखना यार बंद कर दो तुम लोग, क्योंकि उससे तुम लोगों की लाइफ में बहुत डिस्टर्बेंस आ रहा है। एक चीज़ सोच के देखो कि आज से पाँच साल पहले या छः साल पहले जब जियो अपने पास नहीं था, ठीक है, तब रेस नहीं निकालते थे क्या लोग? तब भी एक्सीलेंट रेस मारते थे, बस दिक्कत ये थी तब हम शोकेस उसको मतलब एक वो नहीं बताते थे कि एक हाईलाइट नहीं कर पाते थे उसको। आज क्या है, किसी की भी टाइमिंग पाँच के नीचे आ गई तो वो हाईलाइट हो जाता है। तो इसलिए हम बोल रहे हैं कि बहुत ज़्यादा यूट्यूब देखना बंद करो, अपने काम पे, अपनी जो रनिंग कर रहे हो उस पर पूरी तरीके से खुद फोकस करो, अपने आप में तुम खुद पर्याप्त हो, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पे यार Instagram पे फॉलो कर सकते हो, उसमें नुकसान नहीं है तुम्हारा। वहाँ पे हम स्टोरीज अपलोड करते रहते हैं, जो भी फूड है, जो भी हम बनाते हैं या जो भी चीज़ें हैं, जो भी जानकारी होती है फूड के बारे में, एक्सरसाइज के बारे में, वहाँ वहाँ पे हम स्टोरीज पे बताते रहते हैं। तीसरी चीज़ यहाँ पे ये है कि आप हमें कमेंट करो, संडे को हम एक आपके ही सवालों का जवाब देने के लिए वीडियो बनाने वाले हैं संडे को। तो आप हमें कमेंट करके अपने क्वेश्चन, मतलब कि कितने दिन से आप दौड़ रहे हो, ये मत लिखना किस एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हो, बस आप इतना लिखो कि कितना किलोमीटर आप दौड़ रहे हो, सॉरी कितने दिन से आप दौड़ रहे हो और दौड़ में अभी क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हो आप, ठीक है। दो चीज़ें ये आपको कमेंट करनी है। अब चलते हैं स्पीड रनिंग के ऊपर। पहली चीज़ ये समझो कि जब भी आप यूट्यूब खोलते हो तो बहुत तरीके की ड्रिल्स आपको मिल जाती हैं, बहुत तरीके के वर्कआउट, कहीं कहीं पे ये भी होता है कि सिर्फ पाँच एक्सरसाइज से बढ़ाए स्पीड, जो कि हमने भी वीडियो बनाए हैं, जो कि मेरी गलती थी उसके लिए सॉरी, क्योंकि तब मेरे पास नॉलेज नहीं थी, ठीक है। हम यहाँ पे बात करेंगे, देखो हर एक वर्कआउट के लिए, मतलब हर एक जो कंपटीशन होता है उसके अलग वर्कआउट डिज़ाइन होते हैं। आप 100 मीटर की तैयारी कर रहे हो, 200 मीटर की तैयारी कर रहे हो, 400 मीटर, 800 मीटर, 1200 मीटर, या फिर आप डिफेंस सेक्टर में आ जाओ जहां पे आपको 1600 मीटर, 2400 मीटर या 5 किलोमीटर की आपको रनिंग करनी होती है। तो जब हम बात करें अगर छोटे इवेंट्स की, जैसे कि 100 मीटर, 200 मीटर, 400, यहाँ तक कि 800, वहां पे हम किस चीज़ पे फोकस करते हैं? वहां पे हम फोकस करते हैं ज़्यादातर स्पीड वर्कआउट पे। लेकिन जब हम बात आती है एक दो किलोमीटर के ऊपर की, तब यहाँ पे हम इंड्योरेंस ऐड करते हैं सबसे पहले, उसके साथ साथ हम स्पीड वर्कआउट लेके चलते हैं। तो हम आपको कुछ चीज़ें आपको समझाने वाले हैं, आपको पूरी तरीके से क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं होगे अब इस चीज़ से, ठीक है। तो कुछ चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है कि जब भी आप स्पीड की बात करते हो तो मिनिमम आपके पास डेढ़ से दो महीने का एंड्योरेंस तो होना चाहिए, देखो, ठीक है। क्योंकि अगर आप डायरेक्ट स्पीड में जंप करोगे और आपके पास दो तीन महीने का स्टेमिना नहीं है, एंड्योरेंस नहीं है, तो आपकी सांस फूलेगी, आपके पैर सही से नहीं काम करेंगे, पैर भरेंगे, ये सारी दिक्कतें होंगी। अगली बात यह है, do not focus on other speed, मतलब जो लोग दूसरे लोग दौड़ रहे हैं उनको देख के दूसरे दिन से तुम भी ना स्पीड में दौड़ने लगो, अपना देखो तुम किस जगह पे स्टैंड कर रहे हो अभी, ठीक है। तो जिस दिन ये रियलिटी पहचान के वो रेस का किसी भी चीज़ में अच्छा कर जाओगे, ठीक है। Five exercise can't speed up, मतलब कि पांच एक्सरसाइज से आपको स्पीड नहीं मिल सकती, कोई भी ऐसी पांच एक्सरसाइज नहीं है जिनको करने से आपकी स्पीड बढ़ जाएगी। अगली बात है, और मतलब ये क्या कहते हैं, पंद्रह दिन में आपकी स्पीड नहीं इंक्रीज होती, ये भी समझ लो, ठीक है। आप कुछ चीज़ें हम आपको समझा रहे हैं, उन पर बस ध्यान दे दो, स्पीड आराम से बढ़ जाएगी। सबसे पहला पॉइंट आपको याद रखना है, स्पीड वर्कआउट हफ्ते में अल्टरनेट किया जाता है। आज अगर आपने स्पीड वर्कआउट किया तो कल का आप गैप दोगे, परसों फिर वर्कआउट करोगे और फिर उसके बाद गैप, फिर इस तरीके से। इसका मतलब सात दिन में आप दो से तीन दिन सिर्फ स्पीड वर्कआउट करोगे, ठीक है। स्पीड वर्कआउट में जाने से पहले कुछ बातें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी, क्योंकि आपकी बैलेंसिंग सही होनी चाहिए। कि जब आप स्पीड रनिंग करते हो, ठीक है, तो आपका जब लेग, पैर जो है वो अगर सही से नहीं रखेंगे, आपके स्टेप जो है वो सही से लैंड नहीं करेंगे, तब तक आप स्पीड में रनिंग नहीं कर पाओगे। तो उसके लिए बैलेंसिंग के लिए आपकी एक सिर्फ एकमात्र एक्सरसाइज हम आपको बता रहे हैं, वो है वॉल सेट, ठीक है। सामने जो आप देख रहे हो जिस तरीके से, इसमें आपको होल्ड करना है मैक्सिमम टाइम तक, आपकी स्ट्रेंथ भी बढ़ेगी इससे और आपकी जो पैर की बैलेंसिंग है, मतलब जो स्टेबिलिटी होती है वो भी आएगी। तो इस एक्सरसाइज को आप तीन सेट परफॉर्म कर सकते हो टिल फेलियर, मतलब कि एक बार आपने वॉल सेट किया और उस टाइम तक करना है जब तक आप खुद से ना गिर पड़ो, ये समझ लो, ठीक है। तो वो हो गया वॉल सेट। अगला है ब्रीद। देखो जब भी स्पीड रनिंग करोगे, जैसे ही तुमने स्टेप बढ़ाया स्पीड रनिंग की, उसके बाद सांस फूलना चालू हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जब हम एक धीरे पेस से दौड़ रहे हैं, एकदम धीरे स्पीड से दौड़ रहे हैं, उस समय क्या हो रहा है, हमारी बॉडी को जितना ऑक्सीजन 500 ml पर उसमें मतलब पर ब्रीथ में जाती है ऑक्सीजन, और इतना ही बाहर आती है। तो इस तरीके से क्या होता है कि जब हम स्पीड अप करते हैं तो डेढ़ सौ दो सौ एम एल बढ़ जाती है ये। तो जब आप स्पीड रनिंग करोगे तो सांस फूलना एक ऐसी प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम तो नहीं, एक ऐसी चीज़ है जो कि होगी ही। तो उसके लिए आपको पहले खुद को प्रिपेयर करना पड़ेगा, जिसके लिए इसीलिए हम बोलते हैं कि इंड्योरेंस आपके अंदर अच्छा होना चाहिए। अगर आपका इंड्योरेंस अच्छा बना हुआ है, ठीक है, ये जो लोग बकवास करते हैं ना कि आठ छः छः सात सात किलोमीटर दौड़ने के बाद भी आप स्पीड वर्कआउट में उतनी ही दिक्कत होगी, ऐसा नहीं है। अगर आपका इंड्योरेंस स्टेमिना अच्छा बना हुआ है तो स्पीड वर्कआउट में देखो सांस तो फूलेगी लेकिन उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ब्रीथ पे काम करो। इसके लिए आप क्या कर सकते हो, आप अनुलोम विलोम बेस्ट योगा है, ये आप जरूर करो डेली, इसको तो डेली परफॉर्म कर ही सकते हो अपनी एक्सरसाइज के बाद। अनुलोम विलोम डेली परफॉर्म करो। अब आते हैं अपनी चीज़ों पे। देखो अगर आपको कुछ नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है, हमने बताया आपको स्ट्रेंथ ट्रेनिंग आपको तीन दिन ऐड करनी है। आप क्या करो, सुबह पे लॉन्ग रनिंग कर रहे हो, शाम को जब भी आप अपना जो भी आपका टारगेट है वो अचीव करते हो, उसके साथ साथ हमने बताया कि आपको स्ट्रेंथ ट्रेनिंग अल्टरनेट करनी है, ठीक है। जैसे सोमवार कर दिया, मंगल को छोड़ दिया, तो जिस दिन आप ये छोड़ रहे हो, सोमवार को आपने स्ट्रेंथ ट्रेनिंग की, मंगलवार को आप ये ऐड कर दो। और ऐड भी क्या करना है, कुछ नहीं समझ में आ रहा, अगर कुछ भी नहीं समझ में आ रहा, बहुत ज्यादा कंफ्यूजन है, सिर्फ स्प्रिंटिंग ऐड कर दो, जिसको कहते हैं सूट मारना, इसको ऐड कर दो। 100 मीटर, 200 मीटर, 300 मीटर, 100 मीटर, 200, 400, बस इससे ऊपर स्प्रिंटिंग नहीं होती है, ठीक है। वो अलग लेवल की बात है, वो फिर दूसरे के जोन में चला जाएगा। अभी हम यहाँ डिफेंस की तैयारी की बात कर रहे हैं। तो देखो स्प्रिंटिंग का मतलब क्या होता है कि छोटे कम टाइम के लिए आप अपने आप को रेस्ट कम दो और लगातार करते रहो। कुछ लोग हमने देखा 100 मीटर स्प्रिंटिंग मारने के बाद वो बहुत देर का रेस्ट ले लेते हैं, ऐसा नहीं है। स्प्रिंटिंग का मतलब यही होता है कि आपकी जो लंग्स की कैपेसिटी है वो बढ़ाता है, और जब आप स्पीड रनिंग करते हो तो फेफड़े ही जवाब देते हैं और कुछ नहीं। तो आपको करना क्या है कि स्प्रिंटिंग, कुछ भी अगर किसी को नहीं समझ में आ रहा है तो स्प्रिंटिंग ऐड करो, ठीक है, लेकिन हफ्ते में सिर्फ 3 दिन, वरना फिर सिन पेन और एंकल पेन लेके बैठ जाओगे। स्प्रिंटिंग 100 मीटर 200 मीटर की आप ऐड करो, कुछ इसके अलावा करने की जरूरत नहीं है, आराम से एक कोई भी भर्ती निकाल सकते हो, ये मेरी गारंटी है। तो स्प्रिंटिंग में किस तरीके से, देखो स्प्रिंटिंग में कभी भी 2 से 3 सेट आप लगातार परफॉर्म कर सकते हो, कम टाइम के रेस्ट के साथ साथ आप हाई इंटेंसिटी के साथ करते हो तो वही होती है जो स्प्रिंटिंग, जो कि आपकी स्पीड भी बूस्ट करेगी, आपका स्टेमिना भी इंक्रीज करने में आपकी हेल्प करेगी। तो 100 मीटर 200 मीटर की स्प्रिंटिंग आप जितने सेट जितने रेपिटेशन आप ऐड करना चाहो वो आपके ऊपर है, जितनी भी आपके अंदर क्षमता हो, ठीक है। उसके बाद आते हैं एबीसी ड्रिल्स पे। एक ही ऐसा नाम है ना, अंग्रेजी का ऐसा नाम, तो लोगों को क्या लगता है कि ये एबीसी ड्रिल बता दिया है तो एक अलग चीज हो गई दुनिया में, ऐसा कुछ नहीं भैया। एबीसी ड्रिल्स की बात करें तो 100 प्लस एक्सरसाइज है इसके अंदर, 100 प्लस एक्सरसाइज। तो अब तुम्हें कौन सी करनी है ये डिसाइड नहीं कर पाओगे। तो अगर स्प्रिंटिंग करते हो, इसमें भी अच्छे लेवल पे आ चुके हो, तब जाके अगर कहीं करनी है तो एबीसी ड्रिल्स के लाखों वीडियो पड़े हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखना, हम ये बहुत हार्ड से रियलिटी है, एक हम क्या बता सकते हैं इसके ऊपर हम कुछ नहीं कहेंगे। फॉरेन के जो चैनल्स हैं ना, जो बाहर के एथलीट हैं, उनको जरा फॉलो करना, क्योंकि वो कभी व्यू के लिए वीडियो नहीं बनाते हैं, वो इन्फॉर्मेशन देते हैं। फॉरेन के जो भी वीडियो देखना, भले उनकी लैंग्वेज ना समझ में आए, लेकिन उनके जो स्टेप हैं, या केन्या के कहीं कहीं के आप देखोगे इथियोपिया या केन्या के वीडियोस मिलेंगे आपको, वो फॉलो कर लो आप अगर एबीसी ड्रिल्स के लिए फॉलो करना है तो। सौ एक्सरसाइजेस, सौ प्लस एक्सरसाइजेस हैं, उसमें 4 से 5 अपनी सिलेक्ट करो और वो ऐड करो। लेकिन जिनको कुछ नहीं समझ में आ रहा है, बार बार बोल रहे हैं मैं भैया स्प्रिंटिंग ऐड करो। उसके साथ अगर आपने ये भी ऐड कर लिया, ये भी ऐड कर दिया, तब आप एक्सप्लोजिव मूवमेंट ऐड कर सकते हो। एक्सप्लोजिव मूवमेंट के अंदर आते हैं हाई इंटेंसिटी इंटरवल ट्रेनिंग। अब इसके अंदर भी एक वीडियो बना है प्रॉपर, नहीं तो आप इसको भी यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो कि H I I T high intensity interval training क्या होती है। इतना हम तो देखो, मेरी पर्सनल एडवाइस यही रहेगी, इतना घुसने की जरूरत है नहीं, इतना ज़्यादा दिमाग खपाने की जरूरत नहीं है, सीधा साधा स्प्रिंटिंग ट्राई करो, ठीक है। स्प्रिंटिंग से ही स्पीड आ जाएगी और कुछ करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। लेकिन उसके बाद अगर कुछ ऐड करना है तो उसके बाद एबीसी ड्रिल ऐड कर सकते हो। स्प्रिंटिंग के साथ अगर ऐड करना है तो एबीसी ड्रिल ऐड कर सकते हो। लेकिन sprinting one of the best है आपके इस, जैसे कि नाम ही है उसका स्प्रिंटिंग, ठीक है, सूट मारना, तेज दौड़ना, तो उसका मतलब ही यही हो जाता है। अब आते हैं हम अपने टॉपिक, यहाँ आपने समझ लिया कैसे क्या करना है, सब चीज़ें क्लियर हो गई।
अगर हम बात करें 100 मीटर, 200 मीटर, 500 मीटर, 800 मीटर, ये जो छोटे इवेंट होते हैं इनमें हमें शुरुआत से ही स्पीड लेके चलनी पड़ती है, ठीक है। हम बात करें 1600 मीटर, तो 1600 मीटर की जब बात होती है तो हमें स्टार्ट एक बार बूस्ट करना होता है, दूसरा तीसरा चक्कर थोड़ा सा हम डाउन करते हैं, आखिरी चक्कर में हम फिर से स्पीड अप करते हैं। बात करें अगर बाकी के इवेंट की जो बढ़ जाते हैं उनमें क्या होता है, बहुत स्लो पेस से हम स्टार्ट करते हैं। तो स्प्रिंटिंग का काम कहाँ आता है, बाद में आता है। तो स्प्रिंटिंग तो आप तभी कर पाओगे जब आपके अंदर स्टेमिना बना होगा, एंड्योरेंस लास्ट तक पहुंच पाओगे तभी तो तेज दौड़ोगे। अब ऐसा तो है नहीं कि दो बारह सौ मीटर दौड़ दिया बाकी का अड़तीस सौ मीटर तेजी दौड़ोगे, नहीं हो पाएगा ना। तो ये चीज़ छोटी छोटी चीज़ें हैं, लेकिन आपको फोकस करना पड़ेगा। इसीलिए हम बार बार बोलते हैं इंड्योरेंस पे काम करो, इंड्योरेंस पे काम करो। स्पीड वर्कआउट हफ्ते में सिर्फ तीन दिन रखो, जिस दिन आपको मतलब और मॉर्निंग में ज़्यादा कुछ वर्कआउट ना किया हो, इवनिंग पे ही रखो तो स्पीड वर्कआउट। लेकिन हाँ, तीन दिन अगर आप ये कर रहे हो तो स्प्रिंटिंग में जी जान लगा दो पूरी तरीके से। तो आज का वीडियो बस यही था, और कुछ डाउट रह गए हो वैसे स्पीड रनिंग के ऊपर इतने ही चीज़ें हो सकती थी। बाकी बात रही एबीसी ड्रिल्स की, तो जल्द ही एक जैसे ही पार्क का इंतजाम कहीं कुछ हो जाता है, हम आपको जितनी भी हंड्रेड एक्सरसाइज है एबीसी ड्रिल की कंप्लीट एक वीडियो में दे देंगे, भले वो एक घंटे का हो दो घंटे का हो, कोई मतलब नहीं। कल का वीडियो हम कुछ अलग चीज़ें लेके आ रहे हैं तो आपको भी मज़ा आने वाला है, मतलब आपकी भी काफ़ी हेल्प हो जाएगी। बने रहो चैनल के साथ इसी तरीके का कंटेंट पाने के लिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।